नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। रक्षाबंधन की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज रक्षाबंधन का त्योहार है और इस त्योहार को भाई सभी लोग पूरे देशवासी बड़ी हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज बात करते हैं भाई Nifty ऑप्शंस की आज की परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग। तो आज कैसे क्या काम हुआ Nifty ऑप्शंस में, वो सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मैं पहले Nifty का फ्यूचर का चार्ट यहाँ पर लगा लेता हूँ, क्योंकि जब हम काम करते हैं Nifty ऑप्शंस के अंदर तो हम सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आज हमें किस स्ट्राइक प्राइस के अंदर काम करना है। तो वो स्ट्राइक प्राइस आपका सिलेक्शन कैसे आप करोगे, तो देखिएगा जैसा कि यहाँ पर देखिएगा Nifty का आपका फ्यूचर का यहाँ पर चार्ट लगा हुआ है। तो Nifty का फ्यूचर का जो चार्ट आप लगाते हो उसमें ओपनिंग कैंडल जो होती है उसमें ऑटोमेटिक इस तरह से एक लाइन ड्रॉ होके आती है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि मार्केट यहां से ओपन हुआ था। तो आपको सिंपल सा इस लाइन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद देखिएगा आपको इस कैंडल का ओपनिंग प्राइस आपको यहां पर शो करेगा। तो आज का जो ओपनिंग प्राइस था कितना था, 19,410 का, यानी कि आज जो स्ट्राइक प्राइस बनता है वो 19,400 का स्ट्राइक प्राइस यहां पर बन रहा है। ठीक है, तो ये हमने चेक कर लिया भाई कि आज का स्ट्राइक प्राइस क्या है। चलिए दोस्तों आपको लिए चलता हूं ऑप्शन चार्ट के ऊपर। तो ये रहा अपना ऑप्शन चार्ट और यहाँ पर देखिए दिखाने की कोशिश करूंगा कि आज दिन भर इसके अंदर क्या हुआ। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा Nifty का पुट ऑप्शन के रिगार्डिंग, फिर मैं बात करूंगा कॉल ऑप्शन की। तो चलिए मॉर्निंग से लेकर इवनिंग में क्या क्या हुआ है वो सारी बातें हम बार रिप्ले की मदद से देखते हैं, क्योंकि बार रिप्ले एक ऐसा फंक्शन होता है जिससे आप पता कर सकते हो कि लाइव मार्केट में कैसे software ने आपको सिग्नल दिए थे। और जितने भी कंपनियां आजकल मार्केट के अंदर वर्क कर रही हैं इंडिया के अंदर, वो कोई भी आपको बार रिप्ले के थ्रू परफॉर्मेंस नहीं बता सकती, क्योंकि बार रिप्ले में आपको एक एक चीज क्लियरली यहाँ पर दिख जाती है, जिसकी वजह से जिनका software वर्क नहीं करता उनकी चोरी पकड़ी जाती है। तो इसलिए बाहर रिप्ले करके आपको कोई भी नहीं बताएगा। ठीक है, तो हम चेक करते हैं बार रिप्ले से आज की परफॉर्मेंस कैसे इसमें काम हुआ था और कैसे क्या यहाँ पर सिग्नल जनरेट हुए थे। तो जैसे कि मैं आपको देखिएगा स्टार्टिंग में बोल दूं भाई, जब भी हम काम करते हैं ऑप्शंस के अंदर तो हमारा जो प्रीमियम वैल्यू है वो लगभग हंड्रेड रुपीज के ऊपर होना चाहिए। अगर आपका प्रीमियम वैल्यू हंड्रेड रुपीज के नीचे है तो वहां पर आप काम नहीं करोगे। तो आपको इस केस में आपको जो अपना स्ट्राइक प्राइस है वो चेंज करके इन द मनी करना पड़ेगा। जैसे कि देखिएगा आपका Nifty का पुट ऑप्शन है ये, तो इसका उन्नीस हज़ार चार सौ का ये पुट ऑप्शन है, तो इसका इन द मनी जो होगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ होगा। तो मैं उन्नीस हज़ार पाँच सौ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी देखिएगा जो आपका प्राइस चल रहा है लगभग हंड्रेड रुपीज के आसपास है, तो ये चलेगा। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, जैसे हम लोग आगे बढ़े देखिए आपका प्राइस जो है वो लगभग नब्बे और नब्बे पंचानवे बीच में चल रहा है, लेकिन जैसे नब्बे से नीचे जाएगा हम यहाँ पर फिर से स्ट्राइक प्राइस के अंदर चेंज करना पड़ेगा। तो अभी आपका जो स्ट्राइक प्राइस चल रहा है नब्बे के आसपास चल रहा है, लेकिन देखिएगा आपका स्ट्राइक प्राइस और इसका जो प्रीमियम वैल्यू है और भी नीचे हो गया, तो हमें और भी ज़्यादा इन द मनी जाना पड़ेगा ताकि हम यहाँ पर एक सही रिजल्ट पा सकें। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने उन्नीस हज़ार छह सौ का आपको यहाँ पर पुट ऑप्शन लगा के दिखाता हूँ। अब देखिएगा अब जो आपका प्रीमियम वैल्यू है वो देखिएगा लगभग सौ रुपए के ऊपर चल रहा है, तो आप इजीली यहाँ पर काम कर सकते हो, ये बिल्कुल आपका सही है ये, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूँ, जैसे हम लोग आगे बढ़े तो इसके बाद देखिएगा मार्केट के अंदर लगातार यहाँ पर गिरावट चल रही है और आपकी प्राइस देखिएगा बार बार यहाँ पर मूवमेंट इसके अंदर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो इसके अंदर देखिएगा अभी तक कोई भी यहाँ पर एंट्री नहीं बनी है जिसके अंदर हम काम कर सकें, क्योंकि हम वो एंट्री पे काम करते हैं जिसमें अपनी कंडीशन फुलफिल होती है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सी कंडीशन होती है, ट्रेड करते टाइम पर आपको उनको ध्यान रखना है। तो देखिएगा लगातार मार्केट ये चला, लगभग देखिएगा साढ़े बारह का टाइम हो चुका है, लेकिन अभी तक कोई सिग्नल जनरेट नहीं हुआ। अब यहाँ पर देखें तो आपका बाय सिग्नल सर यहाँ से जनरेट हुआ, थोड़ा मैं पीछे इसको करता हूँ और आपको बताता हूँ कि भाई उस टाइम पे क्या हुआ। तो यहाँ देखिएगा जैसे आपका बाय सिग्नल जनरेट हुआ, नेक्स्ट कैंडल पर आपको एंट्री करना था, तो नीचे देखिए वॉल्यूम आपका रेड है, साथ साथ जो मार्केट का स्ट्रेंथ है वो भी ज्यादा कोई पावरफुल नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पर हम काम नहीं कर सकते, ठीक है। जब मार्केट का स्ट्रेंथ चालीस परसेंट हो ग्रीन कलर के अंदर और वॉल्यूम आपका ग्रीन हो तो ही हम एंट्री करते हैं, अदरवाइज एंट्री नहीं करते। तो ठीक है, ये वाला सिग्नल हमें अवॉइड करना था, इसके अंदर हमें ट्रेड नहीं कर सकते थे क्योंकि इसके अंदर हमारी कंडीशन मैच नहीं है। अब देखिएगा फिर से आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताना चाहूंगा, एक आपको यहाँ पर देखिए क्या हुआ, आपको एक री एंट्री करने के लिए पॉइंट आया, यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला, ठीक है। जो री एंट्री पॉइंट आया इसमें चेक कर सकते हैं, जहां से भी री एंट्री पॉइंट आपका यहाँ से जनरेट हुआ, थोड़ा पीछे कर देता हूँ उसको ही देखिएगा, री एंट्री यहाँ से जनरेट हुआ। इसके बाद यहाँ पर चेक करें तो वॉल्यूम आपका ग्रीन था, लेकिन स्ट्रेंथ ज्यादा कुछ खास नहीं था। थोड़ा सा मैं इसको आगे करता हूँ, देखिए जैसे मैंने थोड़ा उसको आगे किया, आप चेक कर सकते हैं आपका जो स्ट्रेंथ था मार्केट का यहाँ पर कोई ज्यादा है, मतलब कि एकदम नहीं शो करा मुझे, तो चलिए इसको हम अवॉइड करेंगे, इसको हम ट्रेड नहीं कर सकते। इसके बाद देखिएगा मार्केट आपका साइडवेज चला और चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर एक गिरावट यहाँ पर देखने के लिए मिली। तो भाई इसको अंदर यहाँ पर देखिए हमने काम ही नहीं किया तो मार्केट गिरे तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर आप चेक कीजिए फिर से एक बाय का सिग्नल आपका जनरेट हुआ, थोड़ा सा इसको मैं आगे करता हूँ, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिएगा जैसे यहाँ पर बाय सिग्नल आपका जनरेट हुआ, आपको सेकंड कैंडल पर कंडीशन मैच करनी थी, आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें तो देखिए आपका वॉल्यूम ग्रीन था और नेक्स्ट कैंडल पर देखिएगा आपका जो स्ट्रेंथ था लगभग सब छत्तीस परसेंट के लगभग आसपास था। तो भाई इजीली आप यहाँ पर काम कर सकते हो। लगभग आपका देखिएगा जो मार्केट का स्ट्रेंथ जो रहता है वो पैंतीस से लेकर चालीस परसेंट के बीच में अगर रहता है तो वहां पर आप डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एंट्री करेंगे, एंट्री करने के बाद देखिएगा आपकी जो एंट्री लेवल रहेगा एक सौ छियासी रुपये अस्सी पैसे के आसपास ये लगभग बाइंग वैल्यू शो कर रहा है। तो इसको थोड़ा मैं हाईलाइट करके आपको दिखा देता हूँ, जैसा कि ये देखिएगा।
आपकी बाइंग वैल्यू कितनी है, 186.80 के आसपास आपकी ये बाइंग वैल्यू है। नेक्स्ट कैंडल से आपको एंट्री करना है। तो एंट्री जब आप करेंगे तो क्या करेंगे, नेक्स्ट कैंडल पर आप एंट्री करोगे। नेक्स्ट कैंडल का आपका लोअर प्राइस कितना है, 186.80। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर इजीली एंट्री कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आपकी 186 के आसपास एंट्री नहीं हो पाती, 187 कर सकते हैं, 188 तक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, 4-5 पॉइंट ऊपर नीचे चलता है। तो जैसे इसका मैं एंट्री करेंगे, इसके बाद देखिए क्या हुआ, मार्केट के अंदर इस तरह से एक माहौल चला और यहाँ पर चेक कर सकते हैं आपको व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट हो क्या है ये वाले। तो जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि जब तक आपका अगर फ्रेश सिग्नल आपका जनरेट हो कभी भी, वहां पे आपका सारी कंडीशन मैच हो, तो आपका जब तक फर्स्ट टारगेट अचीव ना हो इसके पहले आप एग्जिट नहीं करेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि जब री एंट्री की जाती है तो वहां पर आप जैसे व्हाइट कलर की कैंडल आपकी जनरेट होगी तो वहां पर आप एग्जिट कर जाते हो, लेकिन फ्रेश सिग्नल जब जनरेट होता है तो वहां पर जब तक आपका फर्स्ट टारगेट अचीव नहीं होता तब तक आप एग्जिट नहीं कर सकते। तो यहाँ देखिएगा आप यहाँ पर भी एग्जिट नहीं कर सकते, ठीक है। पहला आपका व्हाइट कैंडल बना लेकिन एग्जिट नहीं करेंगे हम। फर्स्ट टारगेट अचीव होने के बाद अगर व्हाइट कलर कैंडल जनरेट हो गया डेफिनेटली वहां पर एग्जिट कर जाएंगे, ठीक है। चेक करते हैं, जैसे हम आगे आगे बढ़े आप चेक कर सकते हैं आपका लगभग यहाँ पर देख सकते हैं ये फर्स्ट टारगेट आपका अचीव हो गया। अब हमें सिंपल सा वेट करना है एग्जिट पॉइंट आने का या फिर की व्हाइट कलर कैंडल आने का। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं इस कैंडल पर आपको एक एग्जिट पॉइंट यहाँ पर मिल चुका है। थोड़ा मैं इसको हाईलाइट करके आपको दिखा दूं ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाएं। ये देखिएगा इस कैंडल पर देखिएगा आपको एक एग्जिट पॉइंट यहाँ पे एग्जिट सिंबल आपको मिला है, इसका मतलब यहाँ से आपको एग्जिट करना है। अब मार्केट के अंदर ज्यादा तेजी नहीं आने वाली, इसने यहाँ पर बता दिया। तो इस तरह से आप एग्जिट यहाँ पर कर जाते हो। एग्जिट पॉइंट आने के बाद एक व्हाइट कलर की कैंडल भी जनरेट हो गई, मतलब कि यहाँ पर स्ट्रिक्टली यहाँ पर पता चल गया कि भाई मार्केट के अंदर अभी तेजी नहीं आने वाली। इसके बाद ये क्या हुआ, इसके बाद देखिएगा मार्केट आपका साइडवेज चला और फिर से यहाँ पर एक री एंट्री का सिग्नल आपका मिला, ठीक है। तो मैं री एंट्री के सिग्नल पे आता हूँ, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं जैसे आपका री एंट्री का पॉइंट यहाँ पर मिला तो आपको नीचे चेक करना था वॉल्यूम और वॉल्यूम साथ आपका स्ट्रेंथ चेक आपको करना था। तो मार्केट का स्ट्रेंथ अगर आप चेक करें देखिए कितना है, 82% के आसपास है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। तो नेक्स्ट कैंडल अगर चेक कीजिएगा, नेक्स्ट कैंडल का आपका लोअर कितना है, लगभग देखिएगा दो सौ सोलह रुपए के आसपास है। और एंट्री कैंडल पे एंट्री कैंडल देखिएगा इसका दो सौ सोलह रुपए नब्बे पैसे के आसपास ही एंट्री का बोल रहा है। तो यहाँ पर अगले कैंडल पे आप 216 से लगभग 220 के आसपास तक इजीली एंट्री कर सकते थे। एंट्री करने के बाद देखिएगा मार्केट के अंदर शानदार तेजी यहाँ पर देखने के लिए मिली और देख सकते हैं मार्केट के अंदर मूवमेंट काफी तगड़ा मिला है। क्लोजिंग के टाइम पे ये बात है, लगभग ये ढाई तीन बजे की बात है। तो यहाँ से हम लोग अगर एंट्री करेंगे, एंट्री प्राइस कितना आपका दो सौ सोलह रुपये नब्बे पैसा। इसके बाद चेक कर सकते हैं मार्केट का जो हाई बना है लगभग 250 तक का हाई बना है। इसके बाद एग्जिट पॉइंट यहाँ पर अगर देखें तो लगभग 238 के आसपास इसने एग्जिट भी करा दिया। अगर आपने 216 220 तक भी अगर एंट्री करी है और आप यहाँ पर अगर प्रॉफिट बुक नहीं कर पाए हो तो यहाँ पर इस कैंडल पर आपको स्ट्रिक्टली एग्जिट कर जाना है। तो 238 के आसपास आपने काफी अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। इसके बाद आप चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर जो चाल चली है तो भाई यहाँ पर मार्केट साइडवेज हो गया, अब हम कुछ नहीं कर सकते, हम वेट करेंगे फिर से या तो री एंट्री मिल जाए या फिर मार्केट कहीं भी जाए, हमें अभी कोई फर्क नहीं पड़ता।
ठीक है, तो इस तरह से देखिएगा अपना ये Nifty का पुट ऑप्शन आज चला, इसके अंदर ये काम हुआ जो कि मैंने सारी परफॉर्मेंस आपको बता दी। अब बात करते हैं हम Nifty के कॉल ऑप्शन के रिगार्डिंग, तो चलिए दोस्तों देखते हैं। तो आज का स्ट्राइक प्राइस कितना था, 19,400 का। तो उन्नीस चार सौ का मैं कॉल ऑप्शन यहाँ पर देखना देखता हूँ और इसका मैं बाहर रिप्ले चालू करके आपको दिखाता हूँ। और कोई भी यहाँ पर करेक्शन करने की जरूरत पड़ी तो भाई बिल्कुल हम करेक्शन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर हमें प्राइस हंड्रेड रुपीज के नीचे अगर प्रीमियम वैल्यू मिलती है तो डेफिनेटली हम वहाँ पर क्या करेंगे, हम, हम स्ट्राइक प्राइस का चेंजेस करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं पचास रुपए की वैल्यू चल रही है, यानी कि हमें इन द मनी करना पड़ेगा। चेक कर सकते हैं, मैं कॉल ऑप्शन जो है उसका इन द मनी लेके आता हूँ उन्नीस हज़ार तीन सौ वाला। तो यहाँ पर आपकी प्राइस चेक कर सकते हैं हंड्रेड रुपीज के ऊपर है, तो डेफिनेटली इसके अंदर हम काम कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जैसे हम लोग आगे बढ़े यहाँ पर चेक कर सकते हैं हमें कोई भी यहाँ पर री एंट्री करने के लिए सिग्नल नहीं मिला। हालांकि इस कल का जो बाय सिग्नल जो था वो री एंट्री दे सकता था, लेकिन इसने री एंट्री नहीं कर पाया और हमने इसको मिस किया। कोई दिक्कत नहीं, वेट करना है कि सिग्नल कोई जनरेट हो जो कि हमारी कंडीशन फुलफिल कर रहा हो, उसके अंदर हम लोग काम करेंगे। तो इसके बाद देखिएगा मार्केट के अंदर यहाँ पर आपको एक री एंट्री आता हुआ दिखाई दिया ये वाला। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं वॉल्यूम आपका ग्रीन था, साथ साथ आपका जो मार्केट का स्ट्रेंथ है वो भी अच्छा खासा ग्रीन है, यानी कि हमारी जो एंट्री होगी लगभग एक सौ इकतालीस रुपये चालीस पैसे के आसपास एंट्री होगी। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, जैसे हम लोग आगे बढ़े देखिए यहाँ पर आपका व्हाइट कलर का कैंडल जनरेट होकर आ गया। तो दोस्तों मैंने क्या बताया है कि जब फ्रेश सिग्नल जनरेट होता है और जब तक फर्स्ट टारगेट आपका अचीव नहीं होता उसके पहले अगर व्हाइट कलर कैंडल बन रही है बन जाती है तो वहां पर एग्जिट नहीं करते। लेकिन अगर आप री एंट्री करते हो, री एंट्री करने के जस्ट बाद अगर व्हाइट कलर की कैंडल कभी भी जनरेट हो रही है तो वहां पर आपको स्ट्रिक्टली एग्जिट कर जाना है। तो हमने लगभग एक सौ इकतालीस के आसपास एंट्री की और यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ अड़तीस के आसपास एग्जिट कर दिया। तो लगभग दो तीन पॉइंट का हमें यहाँ पर नुकसान हुआ, ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। ठीक है, हम थोड़ा और वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर देख सकते हैं, तो देखिए मार्केट आपका साइडवेज यहाँ से हो गया, मार्केट का जो ट्रेंड है यहाँ पर देखिएगा चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर जो ट्रेंड चेंज हुआ, यहाँ पर फिर से आपको एक री एंट्री के लिए आ रहा था, लेकिन वहां पर री एंट्री बन नहीं पाई और मार्केट देखिएगा वहां से अभी साइडवेज चल रहा है। तो इस तरह से देखिएगा Nifty के कॉल ऑप्शन में अभी हमने कुछ नहीं किया। ठीक है, मॉर्निंग से अभी तक हमने कुछ नहीं किया, लगभग साढ़े ग्यारह का यहाँ पर टाइम हो चुका है। हम और आगे बढ़ के देखते हैं अभी मार्केट के अंदर क्या होता है। जो भी होगा पूरा आपको मैं बार रिप्ले की मदद से दिखाऊंगा, पूरा लाइव आपको फील कराऊंगा, तो बिल्कुल पूरा इसको देखिएगा। तो यहाँ पर इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। और सर मुझसे बहुत से दोस्त ऐसा पूछते हैं कि हम एक चार्ट पे मतलब एक ही स्क्रीन पे दो चार्ट लगा सकते हैं, तो आप एक ही स्क्रीन पे दो चार्ट लगा सकते हो, बिल्कुल मैं आपको बताऊंगा, वीडियो के एंड में जरूर बताऊंगा। बस इसका मैं बाहर रिप्लाई आपको बता दूं, फिर दोनों चार्ट में एक साथ आपको ला के दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं कॉल ऑप्शन देखिएगा, इसके अंदर कोई बाई सिग्नल जनरेट हुआ नहीं। इसके बाद देखिएगा एक गिरावट की तरफ बढ़ रहा है और लगभग एक बजे का यहाँ पर टाइम हो चुका है, लेकिन अभी तक हमने कॉल ऑप्शन में कोई एंट्री नहीं की। यहाँ पर देखिएगा आपका बाय सिग्नल जनरेट हुआ, लेकिन नीचे आपका वॉल्यूम रेड था, तो इसका हम काम नहीं कर सकते, हमें ऐसा सिग्नल चाहिए जिसके अंदर सारी कंडीशन मैच हो। तो यहाँ पर कंडीशन मैच नहीं थी, आप चेक कर सकते हैं, अपने लिए फॉल्स सिग्नल था, इसके अंदर हम काम नहीं कर सकते हैं। इसके बाद देखिए सेल सिग्नल आपका मतलब कि मार्केट जो ट्रेंड है वो डाउन में आ चुका है, लेकिन भाई हमें कुछ नहीं किया अभी तक, हमने कोई भी काम नहीं किया। और देख सकते हैं क्लोजिंग के टाइम पे दो बजे के बाद देखिएगा कॉल ऑप्शन आपका लगातार गिरता हुआ आ रहा है। तो कॉल ऑप्शन के अंदर मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक अभी कोई भी काम यहाँ पर नहीं हुआ है। और आप चेक कर सकते हैं लगभग ढाई बजे का यहाँ पर टाइम हो चुका है, कॉल ऑप्शन के अंदर गिरावट देखने के लिए मिल रही है। अभी देखिएगा आपके जो प्राइस है सब हंड्रेड रुपीज के नीचे आ गई, हम क्या करेंगे और ज्यादा इन द मनी जाएंगे। तो उन्नीस दो सौ का मैं premium sorry strike price select कर लेता हूँ और देखिएगा इसका प्राइस लगभग हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर है, तो हम इसको चेक करेंगे। तो ये दोस्तों ये चीज़ आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि भाई जब भी मार्केट का जो प्राइस होता है नाइन्टी रुपीज़ के जैसे नीचे जाता है तो वहाँ पर आपको स्ट्राइक प्राइस चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि हमें ऐसी वैल्यू चाहिए जो कि उसका प्रीमियम जो हो हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर हो, ताकि हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट मिल पाए और ताकि हम उस पर काम करके अच्छा खासा मुनाफा अर्न कर सकें। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं इसके अंदर देखिए कुछ नहीं मिला। Nifty के कॉल के अंदर के आज हमने कोई भी काम नहीं किया, लेकिन Nifty के पुट ऑप्शन के अंदर आज काम हुआ और उसके अंदर हमने पैसा जरूर बनाया। तो दोस्तों इस तरह से आज आपका मार्केट का परफॉर्मेंस रहा। और दोस्तों बताना चाहूंगा, मैंने हालांकि Nifty के अंदर आज कोई भी काम नहीं किया, लेकिन मैंने बैंक Nifty के ऑप्शन के अंदर काम किया था। तो सर मेरा डीमेट अकाउंट ये है, आप इसके अंदर चेक कर सकते हो, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे रखी होती है। तो आप चेक कर सकते हैं आज जो मेरा सबसे पहला काम हुआ था, जैसे कि बैंक Nifty के कॉल ऑप्शन के अंदर काम हुआ था ये वाला, इसके अंदर लगभग मेरा आज सत्तर हज़ार लगभग अट्ठाईस हज़ार के आसपास मुनाफा था यहाँ पर। इसके अलावा मार्केट के क्लोजिंग टाइम पे ये काम हुआ था लगभग ये दो ढाई के आसपास ही है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं लगभग यहाँ पर नाइन्टी नाइन थाउजेंड यानी एक लाख रुपए का समथिंग आपका प्रॉफिट था। तो टोटल जो मेरा प्रॉफिट आज का है लगभग एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास मेरा आज का प्रॉफिट है। ये सर मेरा एल आई सी ब्लू का ये अकाउंट है जो कि मैंने आपके सामने शेयर किया है। हालांकि मैं डेली बेस पर मेरी जो भी ट्रेडिंग होती है मैं शेयर करता हूँ, भले लॉस हो या प्रॉफिट, मैं सभी चीज़ें आपको बताता हूँ। ठीक है सर, ये देखिएगा ओरिजिनल अकाउंट है, कोई फेक नहीं है यहाँ पर। बहुत से लोग बोलते हैं सर कि मतलब हो सकता है फेक होगा, कुछ ऐसा होगा वैसा होगा, सर ऐसा कुछ नहीं है। देखिएगा मार्केट के अंदर आप काम कर रहे हो, सिग्नल जो जनरेट हो रहे हैं वही वही मैं काम करता हूँ और सारे सिग्नल जो होते हैं मैं जो भी ट्रेड करता हूँ आपको जरूर शेयर करता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से आज का ये परफॉर्मेंस रहा Nifty का कॉल पुट का, तो मैंने आपको बता दिया। आशा करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। कोई भी अगर डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो वीडियो के यहाँ पर कमेंट्स आप कर सकते हो और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे वहाँ पर टेलीग्राम का आपको लिंक मिल जाएगा, उसके माध्यम से आप डेली बेसिस पे जान सकते हो कि आज के मार्केट के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है, तो जिसकी मदद से आप इजीली मार्केट को आइडेंटिफाई कर सकते हो और एक अच्छा खासा मुनाफा बना सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगे वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.